स्वागत है आपके अपने channel All About Fastag में। चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले। नई दिल्ली केंद्र सरकार ने फाइनेंशियल ईयर दो शून्य दो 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 तीन के लिए भविष्य निधि यानी प्रोविडेंट फंड PF में जमा रकम पर मिलने वाले ब्याज को बढ़ाकर आठ दशमलव एक पाँच फीसद से ज़्यादा कर दिया है। इसके बाद employment provident fund organisation EPFO के सदस्य अपने खाते में ब्याज की राशि के जमा होने का वेट कर रहे हैं। इस संदर्भ में एक सदस्य ने ट्विटर पर ट्वीट कर ईपीएफओ से पूछा है कि आखिर कब तक उनके खाते में ब्याज की बकाया राशि जमा कर दी जाएगी। इस सवाल का ईपीएफओ ने सदस्य को जवाब दिया है। संगठन ने सदस्य को पूरी डिटेल में जवाब देकर विवरण बताया है। एम्प्लॉयमेंट प्रोविडेंट फंड ऑर्गेनाइजेशन ने जवाब देते हुए बताया है कि फाइनेंशियल ईयर 2022-23 के लिए खाते में ब्याज की राशि जमा करने का प्रोसेस लगभग हो चुका है। समय के साथ जल्दी इसे बैंक अकाउंट में क्रेडिट कर दिया जाएगा। जब भी ब्याज का भुगतान किया जाएगा ईपीएफओ की ओर से पूरा किया जाएगा। उन्होंने बताया कि ब्याज का किसी भी सदस्य को कोई नुकसान नहीं होने दिया जाएगा। बता दें कि ईपीएफ खाते में ब्याज को मंथली आधार पर कैलकुलेट किया जाता है, लेकिन इसे वित्तीय वर्ष के आखिरी में ही सदस्यों के खाते में डाला जाता है। 24 जुलाई को जारी सर्कुलर के अनुसार वित्त वर्ष 2022-23 के लिए प्रोविडेंट फंड अकाउंट में जमा राशि पर ब्याज दर को आठ दशमलव एक शून्य प्रतिशत से शून्य दशमलव पाँच प्रतिशत बढ़ाकर आठ दशमलव एक पाँच प्रतिशत कर दिया गया है। देश के छह दशमलव पाँच शून्य करोड़ ईपीएफओ सदस्य के खाते में अगस्त 2023 तक ये सारा का सारा पैसा पहुंच जाएगा। बड़ी बात है कि वित्त वर्ष 2021-22 के लिए EPFO employment provident fund organisation ने ईपीएफ अकाउंट के लिए ब्याज दर आठ दशमलव एक शून्य प्रतिशत निर्धारित की हुई थी। हम अगर employment provident fund organisation act पर नज़र डालते हैं तो किसी भी कर्मचारी के अकाउंट से बेस पे और डीए का बारह प्रतिशत हिस्सा पीएफ अकाउंट में अपने आप कट जाता है। इस पर संबंधित कंपनी भी कर्मचारी पीएफ अकाउंट में इतनी ही यानी बारह प्रतिशत जमा करती है। हालांकि कंपनी की ओर से किए जाने वाले ट्रिब्यूशन में तीन दशमलव छह सात प्रतिशत ईपीएफ खाते में जाता है, जबकि बाकी का बचा हुआ आठ दशमलव तीन पाँच फीसद पैसा पेंशन स्कीम में जाता है। हम अब आपको पीएफ की गणित की कहानी बता देते हैं। अगर आपके पीएफ अकाउंट में 31 मार्च 2023 तक कुल 10 लाख रुपए जमा हुए हैं तो फिर आपको आठ दशमलव एक शून्य प्रतिशत की दर से ब्याज के रूप में इक्यासी हज़ार रुपये रुपये तक मिल मिलते थे, लेकिन अब सरकार में पीएफ इंटरेस्ट रेट को बढ़ा दिया है तो आठ दशमलव एक पाँच फीसद कर दिया गया है। इसके हिसाब से अब खाते में जमा 10 लाख पर आपको सीधे पाँच सौ रुपये का लाभ मिल जाएगा। दोबारा मुलाकात होगी ऐसे ही किसी नए अपडेट के साथ।